हेलो स्टूडेंट, आज हम वर्कशीट 18, वर्कशीट क्रमांक 18 है उसे हम हल करेंगे। कक्षा सातवीं वर्कशीट क्रमांक 18। इसमें हमें महत्तम समावर्तक, लघुत्तम समावर्तक और पूर्ण पूर्णांक की समझ के बारे में हम इस वर्कशीट में देखेंगे। चलिए तो हम देखते हैं जो पहला प्रश्न है, क्या लिखा हुआ है, निम्नलिखित संख्याओं की सभी गुणनखंड ज्ञात करना है। निम्नलिखित संख्याओं के सभी गुणनखंड ज्ञात करना है। यहाँ पर हमने गुणनखंड लिखे हैं पैंतालीस की एक और वह संख्या तो स्वयं रहती है, लेकिन इसके गुणनखंड क्या होंगे, तीन, पाँच, नौ, पैंतालीस और एक भी इनमें शामिल रहती है गुणनखंडों में। अगला है जो अगला प्रश्न है साठ। साठ के जो हमें सभी गुणनखंड लिखेंगे वो हमने यहाँ पर लिख दिए हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, बारह, पंद्रह, तीस और साठ इसके गुणनखंड है। देखिए अब प्रश्न है जो दूसरा, इसमें क्या लिखा है, गुणनखंड वृक्ष में गुणनखंड भरे। गुणनखंड वृक्ष में क्या भरना है, गुणनखंड। जैसे यहाँ बत्तीस लिखा है, बत्तीस के गुणनखंड देखेंगे चार और आठ, चार आठ ही बत्तीस होते हैं। अब आठ की हम गुणनखंड लिखेंगे क्या क्या होंगे, आठ के गुणनखंड होंगे चार और दो, चार दूनी आठ होते हैं। अब यहाँ चार के गुणनखंड देखेंगे, चार के गुणनखंड क्या होते, दो दूनी चार होती, तो यहाँ हम दो और यहाँ दो लिखेंगे। यहाँ ये वाला बॉक्स खाली रह रहे हैं, यहाँ चार की गुणनखंड क्या होंगे, दो गुणे दो, दो दूनी चार। इस तरीके से हम गुणनखंड वृक्ष को भरेंगे। चलिए अब देखते हैं जो प्रश्न है तीसरा। प्रश्न तीसरा है, यहाँ क्या लिखा हुआ है, आठ के प्रथम पांच गुणज लिखिए। आठ के प्रथम पांच गुणज लिखना है। क्या लिखना है, आठ के प्रथम पांच गुणज लिखना है। देखिए आठ एकम आठ, आठ दूनी सोलह, आठ तिरी चौबीस, आठ चौकी बत्तीस, आठ पंची चालीस, आठ छः अड़तालीस और आगे भी हम इस प्रकार इनकी गुणज लिख सकते हैं। प्रश्न चौथा है, इसमें क्या दिया है प्रश्न चौथे में, इसमें दिया है बीस और बारह, बीस, बारह और बीस की क्या निकालनी है, सार्वगुणनखंड निकालनी है। सार्वगुणनखंड निकालनी है। कैसे निकालेंगे गुणनखंड इसके, सार्वगुणनखंड बारह के गुणनखंड लिखेंगे और बीस के गुणनखंड लिखेंगे। सार्वगुणनखंड मतलब जो दोनों में हो उनको सार्वगुणनखंड कहती हैं। यहाँ देखिए क्या है, यहाँ पर एक भी दोनों में है, दो भी दोनों में है, चार भी दोनों में है, तो इसकी सार्वगुणनखंड एक, दो और चार होंगी। अब देखिए जो प्रश्न छठवां है, प्रश्न पांचवा है, इसमें लिखा हुआ है छः, आठ और दो की सार्वगुणज लिखना है। छः, आठ और दो छः आठ की प्रथम दो सार्वगुणज लिखना है। छः आठ और दो की प्रथम दो सार्वगुणज लिखना है। देखिए तो यहाँ पर छः के गुणज लिखेंगे, छः एकम छः, छः दूनी बारह, छः तीन अठारह, इस प्रकार से हम छः के गुणज लिखेंगे, आठ की गुणज लिखेंगे। हमें क्या निकालना है? दो सार्वगुणज निकालना है। देखिए यहाँ पर चौबीस यहाँ भी कॉमन है, यहाँ भी कॉमन है, मतलब उभयनिष्ठ है, मतलब दोनों में है। चौबीस छः वाले गुणज में भी है, छः के गुणज में भी चौबीस आता है और आठ के गुणज में भी चौबीस आता है। यहाँ छः के गुणज में भी अड़तालीस आता है, यहाँ आठ के गुणज में भी अड़तालीस आता है। हमें दो सार्वगुणज निकालने थे तो चौबीस और अड़तालीस इसके दो सार्वगुणज होंगे। चलिए तो हम अगली वर्कशीट को देखते हैं। वर्कशीट क्रमांक है जो उन्नीस, वर्कशीट क्रमांक क्या है? उन्नीस है। इसमें देखिए क्या लिखा है, संख्या रेखा पर पूर्णांकों को जोड़ना है। संख्या रेखा पर क्या करना है? पूर्णांकों को जोड़ना है। तीन और पाँच को जोड़िए, यहाँ उदाहरण में समझाया है, तीन और पाँच को जोड़िए। देखिए संख्या रेखा के बीच में क्या होता है? जीरो, और दाईं ओर संख्या रहती है, ये किसमें रहती है? धन में, मतलब प्लस में रहती हैं। यहाँ बाईं ओर जो संख्या रहती है वो किसमें रहती है? माइनस में रहती है, मतलब ऋण में रहती हैं। बीच में क्या रहता है? यहाँ पर बीच में जीरो रहता है, शून्य रहता है। अब यहाँ देखिए तीन और पाँच को जोड़ना है, तीन और पाँच को जोड़ना है। देखिए प्लस एक दो तीन ई है, यहाँ क्या जोड़ना है? पाँच। तो हम यहाँ से पाँच कहाँ जाएंगे? जोड़ेंगे, प्लस में जाना है, धन की पाँच है तो यहाँ से हम पाँच गिनेंगे, एक दो तीन चार पाँच। कहाँ पहुँच गए? आठ पर पहुँच गए। तो हमारा उत्तर क्या आएगा? प्लस की आठ। तीन और पाँच जोड़ने से क्या होता है? आठ प्राप्त होता है। अब अगला उदाहरण है, अगला प्रश्न इसमें क्या लिखा हुआ है? इसमें लिखा हुआ है संख्या रेखा पर क्या जोड़ना है? ऋण तीन और ऋण पाँच जोड़ना है। ऋण तीन और ऋण पाँच जोड़ना है। देखिए तो ऋण तीन कहाँ है संख्या रेखा पर? संख्या रेखा पर ऋण तीन है जो, देखिए यहाँ पहुँच गए हम। अब यहाँ से जोड़ना है ऋण पाँच। ऋण पाँच किस साइड होगा? इस साइड होती है ऋण पाँच की संख्या बढ़ती जाती है। यदि प्लस में होती तो हम कहाँ जोड़ते? इस साइड की ओर जोड़ जोड़ना बढ़ती संख्या रेखा पर। माइनस में है तो माइनस की तरफ बढ़ेंगे, यहाँ से ऋण तीन से पाँच बढ़ना है। एक दो तीन चार पाँच, कहाँ पहुँच गए हम? ऋण आठ पर पहुँच गए। तो क्या आंसर आएगा? ऋण आठ होगा आंसर। चलिए अभ्यास प्रश्न को हम हल करते हैं। अभ्यास प्रश्न को हमें हल करना है। देखिए तो यहाँ पर कैसे हल करेंगे? संख्या रेखा का प्रयोग करते हुए योग ज्ञात करना है। देखिए यहाँ पर ये संख्या रेखा है, यहाँ क्या है? ज़ीरो। हमें पहले कहाँ जाना है? ऋण दो। ऋण दो पर हम यहाँ पहुँच चुके हैं। अब यहाँ से क्या जाना है? प्लस के छः जाना है। प्लस के छः जाएँगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। कहाँ पर आ गए हम? चार पर आ गए। यहाँ आएँगे। इस टाइप इस तरीके से डायग्राम बनेगा। बनेगा कि नहीं बनेगा? कहाँ पहुँच गए हम? चार पर पहुँच गए। अर्थात हमारा उत्तर क्या होगा? चार हमारा उत्तर होगा। इस तरीके से हमें योग करना है। देखिए तो अगला प्रश्न है। अगला प्रश्न क्या है? धन के पाँच में क्या जोड़ना है? ऋण तीन जोड़ना है। पहले हम पाँच पर जाएँगे। पाँच पर हम ये चले गए, प्लस की पाँच पर। अब यहाँ से क्या जाना है? ऋण की तीन जाना है। ऋण की तीन कहाँ रहती हैं? बाईं ओर बढ़ना शुरू होता है ऋण की तीन। देखिए तो बाईं ओर कैसे बढ़ेंगी? एक, दो, तीन। यहाँ ऋण की तीन आ गई, यहाँ इस साइड। तो हम कहाँ पहुँच गए? दो पर पहुँच गए। कहाँ पहुँच गए? दो पर पहुँच गए। तो आंसर क्या होगा हमारा? दो होगा। ये यहाँ पर मैप में दर्शाया गया है चित्र में कि ऋण ऋण तीन कहाँ स्थित है। इस त, इस तरीके से ये डायग्राम बना है। अब देखिए प्रश्न तीसरा। प्रश्न तीसरा में क्या लिखा हुआ है? यहाँ देखिए ऋण चार है और ऋण दो है, इनको हमें जोड़ना है। देखिए संख्या रेखा पर ऋण चार और ऋण दो, यहाँ ज़ीरो रहेगा, यहाँ रहेगा एक, दो, तीन। अब यहाँ ऋण के देखना है, एक, ऋण दो, ऋण तीन, ऋण चार और आगे बढ़ेंगे तो ऋण पाँच, इस तरीके से रहेगा। हमें क्या जोड़ना है? देखिए चार ऋण चार में ऋण दो जोड़ने हैं, छः और ऋण सात। यहाँ हम पहले ऋण चार जाएँगे, एक, दो, तीन, ऋण चार ही रहा। हमें क्या जोड़ना है? ऋण दो। ऋण दो मतलब किस ओर आती है? बाएं, इस ओर बाईं ओर आती है। ऋण दो जोड़ेंगे तो एक और एक दो, कहाँ पहुँच गए हम? यहाँ छः पर पहुँच गए। ऋण दो जोड़ेंगे इस पर छः आएगा, तो हमारा आंसर क्या आएगा? ऋण के छः। ये हमारा आंसर होगा। अब हम देखते हैं संख्या रेखा पर देखना है हमें ऋण पाँच में क्या जोड़ना है? धन की तीन जोड़ेंगे। ऋण पाँच में धन की तीन जोड़ेंगे। देखिए तो यहाँ पर संख्या रेखा हमने दर्शाई यहाँ। अब देखिए बीच में क्या रहेगा? ज़ीरो। और यहाँ हमें धन ऋण पाँच में धन तीन जोड़ना है। यहाँ देखिए एक, दो, तीन, चार, इस तरीके से रहता है। यहाँ पर ऋण एक, ऋण दो, ऋण तीन, ऋण चार, यहाँ पर ऋण पाँच रहेंगे। हमें क्या करना है? ऋण पाँच कहाँ है? यहाँ ऋण पाँच, यहाँ से धन की तीन जोड़ना है। देखिए ज़ीरो इस ओर जाएँगे तो प्लस में रहेगा, इस ओर जाएँगे तो माइनस में संख्याएं रहती हैं। किस में रहती हैं? माइनस में संख्याएं रहती हैं। देखिए तो ऋण पाँच में हमें धन तीन जोड़ना है। जोड़िए तो धन तीन कहाँ जोड़ेंगे? किस ओर बढ़ेंगे? इस साइड आएंगे हम। देखिए एक, दो, तीन, कहाँ पहुँच गए हम? ऋण दो पर पहुँच गए। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? ऋण दो हमारा आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, जैसे सात में हमें क्या जोड़ना है, दो जोड़ना है। सात में हम दो जोड़ेंगे। देखिए यहाँ पर जीरो रहेगा बीच में, एक दो तीन चार पाँच छः, यहाँ रहेगा सात, यहाँ रहेगा आठ, यहाँ रहेगा नौ। हमें जोड़ना है सात, प्लस में है, प्लस में सात यहाँ पहुँच गए, प्लस के दो जोड़ना है तो जोड़िए एक और एक दो, यहाँ पहुँच गए हम नौ पर पहुँच गए, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, नौ। क्या आ जाएगा, प्लस के नौ है जो हमारा आंसर होगा। इस तरीके से हमें इस वर्कशीट को हल करना था। चलिए दूसरी वर्कशीट है, वर्कशीट क्रमांक है जो बीस, कौन सी है, बीस है जो, इसको हम हल करेंगे। इसमें क्या करना है, पूर्णांकों का जोड़, पूर्णांकों का हमें जोड़ हल करना है, जोड़ेंगे। देखिए तो उदाहरण दिया हुआ है यहाँ पर, पाँच धन ऋण आठ, प्लस में है पाँच धन ऋण कोष्टक में है क्या आठ, इनको हमें जोड़ना है। कैसे जोड़ेंगे हम, प्लस प्लस का क्या होता है माइनस, ये हम जानते हैं। देखिए यहाँ पर प्लस प्लस का क्या होता है माइनस। अब इसको हम जोड़ देंगे, कैसे जोड़ेंगे, असमान चिन्ह है तो हम घटाना करेंगे। असमान चिन्हों में क्या होता है, घटाना होता है। आपको ये बात याद रखनी है। असमान चिन्ह आई, असमान मतलब अलग अलग, एक धन का एक ऋण का, तो क्या होता है, घटाना होता है। और किसका घटाएंगे, बड़ी संख्या में ऐसे घटाएंगे, और जो बड़ी संख्या है उसी का हम चिन्ह लगाएंगे। देखिए बड़ी संख्या यहाँ पर आठ है, आठ में से हम पाँच घटाएंगे, क्या बचेगा, ऋण के तीन। ऋण क्यों लगाया, क्योंकि बड़ी संख्या में ऋण का चिन्ह था, तो आंसर होगा हमारा ऋण तीन। इस प्रकार से हमें हल करना है। देखिए जोड़ प्लस माइनस में है, जो जोड़ घटाना में धन और ऋण का क्या होता है, ऋण होता है, धन और ऋण का होता है ऋण, ये हमें याद रखना है बस। और असमान चिन्ह आ जाए तो हम करेंगे घटाना, असमान चिन्ह आ जाए, असमान चिन्ह में क्या करेंगे, घटाना, और समान चिन्ह आ जाए तो हम करेंगे जोड़ना। ये आपको ध्यान में रखना है। चलिए तो हम अभ्यास प्रश्न है उनको हल करते हैं। प्रश्न है पहला, क्या लिखा है, ऋण सात प्लस ऋण आठ। हमने अभी कहा था प्लस और ऋण, धन और ऋण का क्या होता है, ऋण। हमने ऋण लगा लिया, ऋण सात और ऋण आठ क्या होंगे, समान चिन्ह आ गए। कौन सी चिन्ह आ गए यहाँ पर, समान। समान चिन्हों में हम क्या करते हैं, जोड़ना करते हैं, चिन्ह वही रहता है। ऋण सात और ऋण आठ जोड़ेंगे तो क्या आएंगी, पंद्रह, और ऋण ऋण का है जो ऋण चिन्ह समान रहेगा, ऋण की पंद्रह रहेंगे। इस तरीके से हल करना है। अब देखिए प्रश्न है दूसरा, इसको हल करेंगे। दूसरे नंबर का है ऋण के तेरह है प्लस ऋण धन के सात। यहाँ धन का धन ही रहेगा क्योंकि ये चिन्ह नहीं बदलता, बदलता, ऋण में अकेला बदल जाता है, ऋण का होता तब बदल जाता।
धन के तेरह हैं और धन के ऋण के तेरह हैं और धन के सात हैं। अभी हमने बताया था कि असमान चिन्ह आ जाएं, असमान मतलब अलग अलग चिन्ह आ जाएं तो क्या करते हैं, घटाना करते हैं। कहाँ से करते हैं, बड़ी संख्या से घटाते हैं और जो बड़ी संख्या में चिन्ह लगा है वही चिन्ह हम लगाते हैं। देखिए बड़ी संख्या यहाँ पर क्या है, तेरह है। तेरह में से हम सात को घटाएंगे क्या बचेगा, छः बचेगा। छः में हम माइनस का चिन्ह लगाएंगे क्योंकि बड़ी संख्या में है जो माइनस का चिन्ह है, इसलिए हमारा आंसर क्या होगा, ऋण छः होगा। अब हम प्रश्न तीसरा को हल करते हैं। इसमें क्या लिखा हुआ है, इसमें लिखा हुआ है सात धन कोष्टक में ऋण दस। यहाँ चिन्ह बदल जाएगा क्योंकि ऋण दस है तो ऋण दस यहाँ आ जाएगा। अब देखिए असमान चिन्ह हो गए, सात में क्या है प्लस का, दस में है ऋण का, तो हम इनको घटा देंगे। बड़ी संख्या कौन सी यहाँ पर दस है, दस में से हम सात घटाएंगे क्या बचेगा, तीन बचेगा। इसमें कौन सा चिन्ह लगेगा, बड़ी संख्या में कौन सा चिन्ह है आप बताइए। आप सभी बड़ी संख्या में है जो ऋण का चिन्ह है तो हम यहाँ ऋण का चिन्ह लगा देंगे। इस प्रकार से ऋण तीन हमारा उत्तर होगा। अगला प्रश्न है चौथा, इसमें देखिए ऋण चार धन कोष्टक में ऋण चार, तो धन ऋण का क्या होगा, यहाँ पर ऋण होगा, धन और ऋण का ऋण हो जाएगा, क्या आ जाएगा ऋण चार। अब कैसी चिन्ह आ गई, समान आ गई। समान में क्या करते हैं हम जोड़ते हैं, समान में क्या करते हैं जोड़ते हैं। ऋण चार और ऋण चार क्या होंगे, ऋण की आठ, चिन्ह वही रहेगा, हम केवल जोड़ देंगे, ऋण आठ हो जाएगा। चौ पांचवा है, इसमें देखिए ऋण के तेरह और धन की अठारह, चिन्ह कैसे हैं, अलग अलग हैं, ऋण की तेरह धन की अठारह, अलग अलग चिन्हों में हम क्या करते हैं घटाना करते हैं, बड़ी संख्या से छोटी संख्या घटा देते हैं। अठारह में से तेरह घटाएंगे क्या बचेगा, पाँच बचेगा। अब देखिए किसमें से घटाया था, बड़ी संख्या कौन सी है अठारह, अठारह में कौन सा प्लस का चिन्ह लगा है तो ये भी किसमें होंगे, प्लस में होंगे, धन के पाँच। इस तरीके से हमने वर्कशीट को हल किया। आगे की जो वर्कशीट है उसको हम अगले वीडियो में हल करेंगे। यदि वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों तक शेयर भी करें।